मंच पर आसीन, दोय मुनी राजों को मेरे नमोस्तू, नमोस्तू, नमोस्तू. महराजी, संक्लेश परणामों से आयू छोटी होती है, विशुद्य परणामों से आयू बढ़ी होती है, लेकिन मनुष्ट का जब जन्म होता है, तब ही उसकी आयू निश्चित हो जाती, तो ऐसा कैसे है? संक्लेश से छोटी और विशुद्य से बढ़ती, वाके को संसोधूत कर लो, संक्लेश से आयू का छह होता है, विशुद्य से आयू बढ़ती नहीं छह रुखता है, हम जितनी आयू लेकर आए, उतनी जीने की योगता हमारे पास रती है, पर उतना हम जीए ही ये ज़रूर परिवर्तन भी हो शकता है, समझ के वो परिवर्तन संक्लेश आदी के निमित से होता है, हमारे हां आयू के असमे में छह होने के कुछ बिशेश कारण बता है, विश बेयन रत्तक है, भै सत्तगहन संक्लेशन, आहार उसा सानाम निरोहना चिज्यदे आयू, फिर गिरित पयन परन चलन भंगेही अने पसंगेही विवेही अपमत्यू महा दुख्वं पत्तोसी अनन्त ओधीरं कि विश के भक्चन से, रक्त के छह से, सस्त के आगात से, और एक उसमें दिया संक्लेश से, आहार उच्वास के निरोध से, और अन्याय अनीती के प्रशंग से हमारी आयू छीन होती है, तो अगर कोई विक्ति अपने आप प्रशंड रखता है, तो वो अपनी वास्तविक जिंदिगी जीने में समर्थ हो सकता है, और कोई विक्ति बहुत कलुष परणाम वाला होता है, तो उसकी आयू असमें में भी नश्ट हो सकती है, ऐसा सास्त का विधान है, पर ये नहीं है कि हमारी आयू बढ़ जाए। आयू बढ़ती नहीं घट सकती है। सौ वर्ष की आयू वाला अगर इस पर सफ्त्र का आगात हो जाए तो एक सेकेंड में जा सकता है। समझें?